जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। और आज जिसका आपको इंतज़ार था बहुत दिनों से कि फॉर्म कब निकलेगा बीए, बीएससी और B.Com के लिए, तो आपको बता दें इवनिंग शिफ्ट हो या फिर या मॉर्निंग शिफ्ट हो, दोनों का फॉर्म जो है निकल चुका है। मारवाड़ी कॉलेज हो या गोस्सनर कॉलेज हो या तो फिर डोरंडा हो, जितने भी कॉलेजेस हैं जो रांची यूनिवर्सिटी के अंदर में एफिलिएटेड हैं उनका फॉर्म निकल चुका है। आप इसमें देख सकते हैं जितने भी सरकारी कॉलेजेज हो गए Ranchi University के अंदर में, या तो एफिलिएटेड कॉलेज हो गए या तो कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज हो गए, सबका जो सेशन 2021 से लेकर 2024 तक का है वो निकल चुका है। यूजी के साथ यूजी का है ये। आप भर किससे सकते हैं, आपको भरना है वो झारखंड यूनिवर्सिटी का जो साइट है, जितने Chancellor Portal, Chancellor Portal से भर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि आपको फॉर्म कब से कब तक भरने का टाइम दिया गया है। फॉर्म आपका चौदह आठ दो हज़ार इक्कीस, चौदह अगस्त से आपका स्टार्टिंग हो रहा है, वहीं तीस अगस्त तक आप फॉर्म भर सकते हैं। वहीं आपको बता देना चाहेंगे कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो है कॉलेज के द्वारा अनाउंस की जाती है या निकाली जाती है, वो है आपका इकतीस से लेकर पाँच तक में आपका फर्स्ट लिस्ट को निकाल दिया जाएगा। वहीं फर्स्ट लिस्ट का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन होगा वो होगा छः सितंबर से लेकर चौदह सितंबर तक। उसके बाद अगर सीट वैकेंट रहती है तो फिर आगे आपको फर्दर प्रोसीड किया जाएगा। वहीं आपको बता दें कितना फॉर्म लग रहा है। फॉर्म लग रहा है आपको ओबीसी और जनरल के लिए पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये फॉर्म फिलअप चार्ज है। वहीं बोलते हैं एसटी और एससी के लिए कैंडिडेट के लिए चार सौ रुपये है। तो ये पूरे यूनिवर्सिटी के लिए नोटिस है, मारवाड़ी कॉलेज के लिए भी है ही, क्योंकि मारवाड़ी कॉलेज के बहुत सारे स्टूडेंट इसमें B.Com में एडमिशन लेने के लिए तरह पूरा फ्रेशर में है कि जल्दी से जल्दी एडमिशन मिले। तो आपको बता दें पहले फॉर्म भरना होगा, आप फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरने के बाद आपका जो है मेरिट लिस्ट में अगर नाम आता है आपका तभी आपका हो पाएगा। अगर किसी तरह का दिक्कत होता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, आप मुझे व्हाट्सअप टेक्स्ट कर सकते हैं। अभी मैं आपको पूरे अंत तक वीडियो में आप बने रहेंगे, आपको हम पूरा अभी डिस्क्रिप्शन आपको Chancellor Portal से खोल के भी दिखा रहे हैं कि कहाँ से आपको अप्लाई करना है। तो अंत तक वीडियो में बने रहेंगे और जो नए हैं मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को जरूर बजाएंगे। आपको क्लिक कर देना है। जैसे ये खुल जाता है आपका Chancellor Portal, देखिए इस तरह से साइन में खुलेगा। ये जो है इंफॉर्मेशन जो है इसको आप पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद में देखिए आपको अंदर में आ रहा है, देखिए आप इसको मोबाइल से खोल रहे तो डेस्कटॉप व्यू में कीजिएगा। अगर फॉर्म भरना है तो आपको मैं बता देना चाहूँगा कि आप डेस्कटॉप से ही भरें तो अच्छा रहेगा। आपको देखिए यहाँ पर ये लॉगिन सेक्शन दिया हुआ है, लॉगिन सेक्शन दिया हुआ है, यूजर आईडी, ईमेल आईडी मांग रहा है, पासवर्ड मांग रहा है। जो नए स्टूडेंट है उनको ये कुछ नहीं समझ में आ रहा होगा। तो आपको क्या करना है, आपको फॉर्म अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है do do not have an account and sign up, आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए ये फॉर्म खुल रहा है, स्टूडेंट साइन अप। तो इसमें आपको क्या करना है, अपना नाम डालना है जो आपका सर्टिफिकेट में है, ईमेल आईडी डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और दो बार पासवर्ड आप क्रिएट करेंगे। जो पासवर्ड क्रिएट करेंगे, मान लीजिए आपका है, मैं अपना ही नाम ले रहा हूँ नीरज, मान लीजिए नीरज है तो नीरज का कैपिटल एन होगा, N double E R A J, at the rate of डाल दीजिएगा। उसमें आपको जो भी डालना है, मतलब कि word one two three five four six जो भी डालना है वो आप डाल सकते हैं। ये आपका स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनेगा, इसमें आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब जैसे ही साइन अप हो जाएगा आपको फिर से आना है आपको लॉगिन सेक्शन में। जैसे ये लॉगिन सेक्शन में हम आ चुके हैं। चलिए लॉगिन सेक्शन में यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना यूजर आईडी डालना है और पासवर्ड डालना है। चलिए मैं अभी किसी का यूजर आईडी अपना ही मैं यूजर आईडी और पासवर्ड डाल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन करते हैं देखिए आपका डिटेल यहाँ पे खुलता है। जो ये डिटेल खुलेगा देखिए यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है, रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जो है यहाँ पे यूनिवर्सिटी से जनरेट होता है वो लिखा हुआ है। आपको बताते हैं पीजी यूजी की कोर्सेज के लिए, अभी पीजी के लिए नहीं निकाली गई है। तो यहाँ पे देखिए आपको फिल एप्लीकेशन फॉर्म आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप फिल एप्लीकेशन फॉर्म पे आप क्लिक करोगे आपका एक फॉर्मेट खुल जाएगा, फॉर्म का फॉर्मेट खुल जाएगा। जैसे देखिए ये फॉर्मेट खुल गया। आपको यहाँ से क्या करना है, पूरा इंस्ट्रक्शंस को आप पढ़ लीजिए। पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालना है, फिर एकेडमिक मतलब आप जो पढ़े हैं उसका इन्फॉर्मेशन डालना है, उसके बाद में अप्लाइंग फॉर डिसिप्लिन, किस डिसिप्लिन के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, उसके बाद पेमेंट सेक्शन में आपको क्लिक करना है। तो आपको बता दें यहाँ पर देखिए before appearing admission please read the instructions, आपको जो इंस्ट्रक्शंस को है पूरा केयरफुली आपको पढ़ लेना है। देखिए आप जैसे यहाँ पर करेंगे क्लिक है फॉर दिस बटन और agree with term and condition, जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं देखिए एक डायरेक्टली यहाँ पे निकल रहा है select course in which you want to apply. आपको यहाँ पे सेलेक्ट कोर्स आपको अप्लाई करने के लिए आपका जो दिया गया है, जैसे कि बैचलर हो, यूजी और पीजी। जैसे मान लीजिए चलिए मैंने बैचलर क्लिक कर दिया और आप सबमिट कर दिया। जैसे ही सबमिट आप करते हैं आपको देखिए एक और ये फॉर्म पूरा खुल गया, पूरा फॉर्म खुल गया। आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन क्या क्या डालना है सारा चीज़ आप इसमें इंक्लूड कर देंगे। जैसे ही इंक्लूड करेंगे फोटो आ, हो गया, अपना सिग्नेचर हो गया, अपलोड करना है यहाँ से अपलोड कीजिएगा आप, इसलिए बोल रहे हैं डेस्कटॉप से करने के लिए। आप जैसे ही इसको आप सबमिट करते हैं फिर एकेडमिक में जाएगा। तो मैं आगे आपको आगे आप कर लीजिएगा, आगे मैं नहीं बताने वाला हूँ। आगे क्या है, एकेडमिक इन्फॉर्मेशन आपको डालना होगा उसमें। उसके बाद में फिर आप अप्लाइंग फॉर डिसिप्लिन, कौन सा डिसिप्लिन के लिए कर रहे हैं, कौन सा कॉलेज के लिए कर रहे हैं, वो डिटेल इसमें मांगेगा। उसके बाद पेमेंट, जो जनरल और ओबीसी हैं उसको पेमेंट 500 करना है, वहीं पर S T S C student को क्या करना है कि 400 का पेमेंट होगा। ये प्रोसेस रहा। आपको किसी भी तरह का दिक्कत होती है आप मुझे टेक्स्ट करना, नीचे में नंबर दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। आपको बता देना चाहेंगे किसी भी तरह का दिक्कत होती है एडमिशन में आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हो, ठीक है। दो बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक मैं थोड़ा फ्री नहीं रहता हूँ, तो आप टेक्स्ट कर देना, मैं आपको डायरेक्टली रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। वीडियो कैसा लगा आप डिस्क्रिप्शन में आप लिख के जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।